लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें क क किवा अल्टरा चनल्स करें प्रेस विया अल्सक्राइब करें आईकन कार्णी सेवाब करें। झाल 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 आज तक नहीं रेखा फोटो का तो पता नहीं लेकिन बाते बहुत अच्छी करते हो झाल वाइए, फ्लीस वस यहाँ हाँ, एक मिर्ड़, फोल्ट लुक वाँ, थोला फेस इस तरफ फंतास्टिक, बीुटफुल टेरफिक हाँ हाँ यह वाँ, बीवुटफुल पॉल्ट होल्ट होल्ट लुक हाहाँ, वाँ मन्ने की टकी का फेस कठे है राजेश नेकलिस कैसा लगा सेथ देख भाया यह मन्ने के सवाल का जवाब नहीं है और यह मेरे भी सवाल का जवाब नहीं है सेथ यह बैंके टके मन्ने का नौकर है मन्ने हर मेन तैको पंद्रा सो पकार दो क्या देखो जैचंद पिछले पांच महीनों में मैंने तुम्हें पंद्रा ऐसी लड़कियों के तस्वीने दी जिन्होंने कीमती जेवर पहन रखे थे और वो सारे जेवर चोरी हो गए अरे तैको से मतलब तुमने लाखो रुपए के जेवर चोरी करवाए मेरी फोटो के वज़े से और मुझे दिये महीने के सिर्फ पंद्रा सो रुपए अब मैं तुम्हें जेवरों के फोटो दिखाऊंगा कि मत तुम लगाना चोरी मैं करूंगा 50 मेरा और 50 तुम्हारा वा बेटा वा मन्ने की बिल्ली और मन्ने के मूँ पर म्याओं सोच लो सेट सौधा मंजूर है तो ठीक है वरना खरीदने वाले बहुत मिल जाएंगे जल्दी नहीं है सेट नेकलिस चुड़ा कर मैं पहले तुम्हारे पास हूँगा सौधा करने बाइबाई सेट मन्ने के माल में इस्सा ना दू यह मनने का मल में से बागे है कवो यह को सबस मास तर विच्छा करो नेकलेस एक के आथमे लगाने से पहले मन्ने के लगजाना चाईए पुड़ो चीनो और नेकलेस लेकर मन्ने की बशाओ जाओ जाओ ओके बश वा? Maa? Maa? Ney maa? Maa? Saat hocam haa? Maa? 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 Saat hocam haa? Maa? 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 में जन्म लिया है बड़ा ही आग्या कारी पुत्र है तुम्हारा भगवान की बहुत-बहुत क्रिपा है पुजारी जी चलो बेटा कि लो भीया बागी पैसे वापिस करते हूं क्या करते हूं यह क्या तस रुपे मैंने तो बीस रुपे दिये थे दस रुपे फूलों के कटूंगा नहीं क्या अरे बाई साब सब लोग यह पांच रुपे लेते और आप मेरी दुकान की हर चीज असली है यह फूल कश्मीर से आते हैं यह पेडा बंगाल से यह अगरवक् की डबल कीमत होती है क्या समझें भाई यह तो जबरदस्ती है तो कल से किसी दूसरी दुकान से ले लेना लेकिन भाई साब आज की साब क्या होगा बताओं हाँ तुझे लगी तो नहीं और और बताओं ए नहीं छोड़ बिटा चोड़ ऐसे लोगों के मुझा लगना जाने संसार का क्या होगा हाँ भया हाँ तुम्हारा माल ही असली है हाँ चल चल बेटा चलो है ऐसे गुंडों की मूल लगना ठीक नहीं यह बैठा माँ कि अ कि कि तरी यहरा तो मरा माल करेंग, तरी यहर व्मत तरी यहरा नंतर स्वारा माल करेंग आपका आपका सब मार असली है, भाइं! ये भी असली है! क्याहत safety क्याहत गुड़न सब मार असली असली है, भाइं! ये भी असली है का सब मार असली असली है, भाइं! अच्छा तो यह बंगाल कश्मीर और केरला का असली माल बेचने वाला हम ओ तुमाने आपको फोन कर दिया उसने जब बताया कि तुम किसी दोस्ते मिलने गया हो तो मैं समझ गया कि तुम इसको लेकर आते हो गए अबलदार अंदर कर दो साले को एक मिनिट एक मिनिट यह असली माल बेचने की दुगनी कीमत लेता है लेकिन पहले इसकी असलियत तो जान लीजिए इसकी असलियत भी है हाँ इसका असली नाम है राग वन चोरी स्मगली में काफी डिग्रिया लो चुगा यह वांटेड लिसम निकल पाएगा मेरा नाम इंस्पेक्टर राम होता रहा है क्या समझा अंदर कर दो साले को टट जवाब नहीं तुमारी याददास्त का वेटे उसकी फोटो लगी है मेरे पुलिस टेशन में और पच्चान लिया तुमने अठीकी बात है डारी मैंने पैचाना या आपने पैचाना मकसद तो मेरे मेडल बढाने से ना वेटे गुंडे और बदमाशा को पकड़के ल ब Easy, बाजोब ये तो मेरा बेटा था जिसने तुझे बहुत कम मारा अगर माए होता ना क$ नमस्ते नमस्ते कविता जी नमस्ते बादे के मुताबिक मैं वक्त से पहले मौझूद हूँ कवीता जी इससे पहले मैंने इतने खुब्सूरत चेहरे की पोटो कभी नहीं कीची आप खुर दिए देख लीजिए कैसे लगे फैंटास्टिक ये क्या है कोई शायर कोई बागल कोई बेपीर बन जाए तेरी तस्वीर जो देखे वो खुद तस्वीर बन जाए अरी वाँ आप तो शायर भी है था नहीं आप ने बना दिया कल रात में आपकी तस्वीर डेवलप कर रहा था तस्वीर धुर कर भार निकली तो ऐसा लगा कि सारा का सारा डाक रूम जग मगा दिल में भावना का एक तूफान उठा दिमाग ने उसे शब दिये और जुबान ने उन शब्दों को शेर बना दिया अगर आप मेरा साथ दे हैं तो मैं यही शेर आपको गा के भी सुना सकता हूं प्लीज ओकी कोई रिशार कोई पागल कोई बेपीर बन जाए कोई शायर कोई पागल कोई बेपीर बन जाए तेरी तस्वीर जो देखे वो खुद तस्वीर बन जाए कोई शायर कोई पागल कोई बेपीर बन जाए हुआ हुआ है है ना एक दिवाने की बातों का एक दिवाने की बातों का निकल आया है दिन के वार पर कैसे चांद रातों का दिरे दिरार से बिगरी हुई तक दिर बन जाए कोई शार कोई शागल कोई में फेर बन जाए कोई बन जाए नचक जाती है डाली की तरा तेरी कमर तौबा बदल जाती है मासम की तरा तेरी नजर तौबा कभी ये पूल बन जाए कभी ये तीर बन जाए कोई शार कोई पागल कोई बे तीर बन जाए तेरे सर की पसम मुझे को तू इतनी हो बसूरत है तेरे सर की पसम मुझे को तू इतनी हो बसूरत है पहाड़ों की जरूरत है न भूलों कश्मीर बन जाए कोई शार कोई पागल कोई में पीर बन जाए तेरी तस्वीर जो देखे वो खुद तस्वीर बन जाए कोई शार कोई पागल कोई में पीर बन जाए कोई शाय कोई पागल कोई बेपीर बन जाए कमाल है आप तो डांस भी बहुत अच्छा करते हैं कमाल मेरा नहीं आपका है उपर वाले ने आपको वो कशिश दी है कि अगर आप बेजान मूर्ती का हाथ भी बगड़ लें तो वो भी नाचने लगे बस बस अब तारीफ के इतने पूल मत बांधिये कि मैं हवा में जूलती रहूं अच्छा ये बताएए कितने रुपए दू आपको फोटोस के हैं रुपए क्या बात कर रही हैं आप कवीता जी आपने इतनी सी देर में मुझे जो कुछ भी दे दिया उससे बड़ी कीमत और कुछ नहीं हो सकती सेरेज जी हाँ गुनाइट दे जाँ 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 शवा आप मुझे अपनी गाड़ी की चपी दीजे मैं उन्हें अभी पकड़ता हू नहीं, नहीं, ये गुंडे बदमाश फहुत खतरना होते हैं, आप अपनी जान खत्र में मट डालिये। कमाल करती है आप, आपका नेकलेस चोरी हो गया और आपको मेरी जान की पड़ी है। क्या वो नेकलेस महिंगा था? ये ही कोई धाइला का, मगल मेर बास इसे बहुत सेवर पड़े हैं, जो कुछ भी हुआ आप भूल जाएए, प्लीज. सावास, मन्ने के प्यारे, प्यारे कवों, आता है लोगोंने मन्ने की तबियत खुझ कर दी, वो हराम जादे राजेस के मुझ से हड़ी उड़ाकर मन्ने की तबियत खुझ कर दी रहे, वो भेहन का टका मन्ने के साथ, जैचंद के साथ सोधा बाजी करना चाहता था, बेवक आई तो वरकूक कहीं का बेवकूक तो महोजय संदि तुमने अपने कवधों को सिर्फ छीदना सिखाया है कि अस्ली नकली की पहचान नहीं सिखेंग कही और ते रही हाद में जो हएवाम Birthday हें लेजैर के हात नाम जो हार है ये स्ल ये इक हार आटे इस टे करन्टें लिए हैच करन्टห डे कर लो अaky are you कि tons लिए साथा करते हुआ दूसरा डॉड कि लूड़ ऑँ अगिमिदोपाय कामतार है ये इस आध मेधर लो इसमेदgrowth мног यह बीस हजर में पिछले हिस्दाब में जमा कर देता हूं अब इस नेकलिस की बात कर समझ गयो बिले के मुह में खूल लग गयो कवो इस बैर्क टैकेंगा मुह साफ कर दो करो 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 अगर मेरे साथ ज्यादा शरारत की ना तो ये गर्दन प्राथ के तेरे हाथ में दे दूगा समझा समझ गयो किले चाकू करो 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 कर कर चार्ट बिल्ला और पंजा की आजादी की खुशी में चार्ट लेकिन ये चमतकार हुआ कैसे है भाया सरे हम इन बेहन के टकोड़ा है छे आदमी माच डालने है और अदालत ने इनको छोड़ दिया यह सब मेरे भाई नेता परोश्राम का कमाले जचन उसके एक फोन पर अदालत इंसाफ करना भूल गए मेरे भाई की मर्जी को रोकने वाला इस थर्थी पर पैदा नहीं हुआ जचन सेट आज जमाना दौलत का गुलाम है हर चीज बिक्ति है खरीदने वाला चाहिए एक चीज नहीं बिक्ति इसी अदालत अदालत को बाई अप इस जगह से नहीं हेलेगा मज़ा सर्फ बिलार बन्याज चाहिए किसी ने दखल लांदाजी की कोशिच के वो अपनी माध का जिमेदार खुद होगा जालत बार लो, बार लो कर दो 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 कि अधालत का पैसला इनसान को पता नहीं चलता इसलिए वो गुना पर गुना किया जाता है और इनसान की अधालत कभी कभी फैसला करने में धोका खा जाती है इसलिए मैंने बनाई है तेसरी अधालत जो तुम जैसे हत्तारों को सजा देगे सजाए मौन सजाए मौन प्रॉब घालत के चरागाए मौन यजल्यूशा तेसरी अधालत कर दोता देगे यदाए मौन तीसरी अदालत तीसरी अदालत ये तीसरी अदालत आज तक 21 आदमियों का मडर कर चुका है और हमारे डिपार्टमेंट को ये भी बता नहीं है कि वो कौन है कैसा है कहां से आता है और कहां जाता है सर जो भी हो वो तो सर्फ उनी क्रिमिलेस को मारता है जिने हमारी अदालते अपनी कम्सोरियों को वजह से छोड़ देती है इसकामतलब यह नहीं काम उसे छोड़ देंगे इंसाफ और कानून को हाथ में लेने वाला कानून का मुझरिम है और उसे गिरफतार करना हमारी जूटी है सर, हम पूरी कोशिश करेंगे कि इस तीसरी अदालत को जल्द से जल्द अपनी अदालत के कट घरे में लागे खड़ा कर दें कर देंगे जुटार कर देंगे तो फस्ते रंग से मिर जाग जाहा तेरी सहमा करेप कारा ताथ श्रीयाकाल आद्वा जी ओके नमस्कार सेट साब नमस्कार अरे बलवंत तुम्हें तो शाम तक वापस आना था माल ठीक ठाक पहुंचा दिया ना साब जी यह चलान आपके सामने और देखिये पूरे पौने साथ गंड टेमों वापस आगया हूं वहां से वह कमाल है बई तुम्हारे जैसा तेज और भरोस अजनाव जनाव आज क्या है कि आज हमारी सादीक सालगी रहा है अगर मैं जल्दी चला जो मेरी बीवी खोस हो जाएगी अच्छा मुबारको भई मुबारको वह तजी करें पापाजी साथ स्विकाल जसमीर कित्या मेरा बीर बोरा वे जस्वांत तुम्हारा जिंदर है जि सुनो जी पलंग पन नए कपड़े रखे हैं पहल ले ना मैं तो ऐसे ही आ रहा हूं है मिन्दिया चमकेगी चूड़ी खानकेगी गड़ी तुर दी हैते तुर जाए डूंदूंदूंदूंदूंदूं कहा गये हैं अरे बबाबा छोड़ो ने मुन्नद टब जाएगा मुन्नद टो इतना खुश होगा चिह हम पिता जी कहा हम। और पन बनेंगी है मैसेफ किते हैं तुर्य सत्म मैं तो भूली गया था ये अपना मुनना ही बीच में स्पीड बेरेकर बन गया है ए सुंती ऐसा लग रहा है एक निन तो है चलो हटो चलो हटो इतनी जल्दी भागने की क्या है आज मैरेज सेल गिरा है मैं अपनी डर्लिंग अपनी सुंती के लिए छोटा सा प्रेजन्ट लाया हूँ अपनी हाथों से पहना दूना विश्ले जनम में जरूर मैंने कोई पुन्य किया होगा जो तुम जैसा पती और चस्वन जैसा देवन मिला हगवान से यही प्राथना करती हूँ ख्यार जनम में मुझे यही सौपा के मिली सुंती है सुंती है तुम से बना मेरा जीवन सुन्दर सपन सलोना तुम मुझे से खपा न होना कभी मुझे से जुदा न होना तुम से बना मेरा जीवन सुन्दर सपन सलोना तुम से खपा न होना कभी मुझे से जुदा न होना मैं कितना खुश किसमत हूँ मुझे तुमारा प्यार मिला और भला अब क्या मागूं प्यार मिला संसार मिला क्या करने है हीर मोती क्या करना चांदी सोना तुम मुझे से खपा न होना कभी मुझे से जुदा न हो तुम से बना मेरा जीवन सुन्दर सपन सलोना तुम मुझे से खपा न होना कभी मुझे से जुदा न होना जो घसके मुझे से बना इंग तुम मुझे से जुदाओं मैंने रखा है तुम को इस जी में जान बना के मैंने रखा है तुम को इस जी में जान बना के रखना मुझे को तुम अपने गजरे का फूल बना के मेरे दिल में यादों के काटे नहीं चुहो ना तुम मुझे से खफा नहो ना कभे मुझे से जुदा नहो ना तुम से बना मेरा जीवन सुन्दर सपन सलो ना कभी मुझे से जुदा नहो ना जस्वंत आगया अब तो कुई भी आजाए जस्वंत अरे तुका भाय रे मैं क्या तेरी भावी के आंक में कुछ पढ़ गया था निकाल रहा था और तु ए ए जस्वंत यह तु सिगनल डाउन करके क्यों खड़ा है तु आया कब भाया उस वक्त आया जब आप और भावी दोनों इजाज़ाद हो तो आखो पर से हाथ हटा लो भाया हटा ले लेकिन एक बात का ख्याल लगना आगे जब घर में दाखलो तो पहले दरवाजे पर ठक ठक करना नहीं तो बनट पर चेप डाल तो भाया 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 अपने यह हाथ मेरे उपर सिर्फ आशिरवाद के लिए इनके लिए क्यालाता भावी भगवान ने इनका जन्म तो मुझे देने के लिए किया है बाप का प्यार भाई के महबब गुरू की शिक्षा मां जैसी भावी सब कुछ ते नहीं तो नहीं दिए पगले बसकर मुझे रुलाएगा तू क्या अरे बलवन नहीं आया रहे नमस्ते सेज जी जैस्वन तू बलवन कहा है बलवन भीया के जगह मैं आ गया हूं क्यों भावी उमीद से हैं कभी भी अस्पदाल जा सकती है इसलिए वो नहीं आया आच आच कोई बात में जा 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 जी सुनू जी जैस्वन तक मैं राइविंग लाइसंस यहीं भूल गया क्या लाइसंस यहां भूल गया अरे बहुमे से नासिक तक तू चेक पोस्त ही चेक पोस्त पड़ते हैं इतने पैसे देने पड़ेंगे बेचारे को जेब खाली हो जागी ले तू पकड़ ये कुपी और समयाँ क्या है चल्दी चल्दी जल्दी चल्दी चल्दी अगता साला उल्लू का पठ्था ये क्या क्यों तुम्हें उठाई इसको चल्दी से पेटी में पर दे चलाओ अंदर रख दे गदे कई अरे जशुरंथ ये पेटियां समाल के नासिक पहुचा देना है नहीं सेट जी मैं एक खोटा काम नहीं करूंगा अब पागल हो गया है क्या अभी तक साथ सो के नोकरी करता था अब हमारा साथी बनकर माल कमा दो हजार रुपिये मिलेंगे एक ट्रीप के पगार अलग और पक कि ज्यादा बखबख करने की जरूरत नहीं जो काम बोला है न वो कर वरना वरना मुझे मार डालेंगे क्या जरूर मैं अभी जाकर पुलिस में रिपोट करता हूं जिन्दा रहेगा तो पुलिस में रिपोट कराएगा न है यह बगड़ो इसको और नसा लेको मार नसा लेको बाल! ांय! कोसा! Μहाइ़! С hydrationUp वाइ़ को एज एज ह explor ऑनात्य में एज है में एना! मुशे बत्सके औएजय को एज एज है वाइए एज है कोसा एक्षाग में एㅎ बहियाρ!! नहीं मेरे भाई!! तुट जिएगा... तुझे तुझे कुछ नहीं होगा जुसवां। तुझे कुछ नहीं होगा. यह समख कैसे हो गया। जेट लोगो ने मुझसे तुझी स्मगलिंगर सोने को ठकमीं लेजाने को कहा diminu मैंने मिना किया और के वेरोन लोगोने मुझे आपको मार दिया हुआ तो इसंपस खालव का भी एमना नहीं चालव आ। ईव मैं या मन जाए कोई थालत काम नहीं करना वंनोम पाभी का क्या होगा खालनवा ्लिव? इस वैए इस वैए इस आप क्या हूं इसको कौन है यह ए यह चोटा भाई इस काम करता था पॉलक समगला है इसने देख लिया और इस निगा कि मैं पुलिस में इतला करूंगा और उन लोग ने इसका खून कर दिया साथ अब उन्हें गृफता कर लीजिये उन्हें पासिके त पर चड़ा दीजिए अवल्दार इस आदमी को लॉकप में बंद कर दो क्या है मुझे मुझे लॉकप में किसलिए खून लोगों ने किया है लाश आपके सामने पड़ी है आप मुझे किस जुर्म में गर्फतार कर रहे हैं हम तुम्हे तुम्हे भाई के कटल के जुर्म में किरफतार कर रहे हैं तो पाकिरा इंस्पेक्टर! मैं अपने भाई का खून कर दूगा? हाँ, अंदर कर दो इसे! अब मैं आपकिसी का खून कर दूगा! जबर्दार! वर्ना गोली मार दूगा तुम्हे! ये जुल्म है! बन क्या दूशा अंदर! ये सरस्सा शुल्म है! ये अंदर है एंस्पेक्टर! ये कैसा इंसाफ एंस्पेक्टर! हम घरीबों के साथ! तोहों, सालों, मैं तुम्हे नहीं छोडूँगा! कभी नहीं छोडुँगा! ची-ची-चीची, चीखने चिलाने से कुछ नहीं होगा, बलवन्थ. जानते हो, तुम्हारे ऊपर तुम्हारे भाई के खुन का इलजम क्यूं लगा है य। क्यों कि तुम्हे पता चला कि तुम्हारे भाई जस्वंथ और तुम्हारी पत्नी के नाजाइस तालुकात हैं कुत्ते की आलाद मैं मैं तुम दोनों को जिन्दा नहीं चोड़ूगा और तुमने गुस्से में आकर अपने भाई का खून कर दिया नहीं ये जूट है ये सरासर जूट है हाँ हाँ ये सरासर जूट है लेकिन इस जूट को और भी सच करने के लिए आप दोनों को एक काम करना पड़ेगा इसके घर में आग लगा दीजे और उस आग में इसकी पत्नी का जल कर मरना बहुत ज़रूरी है नहीं तुम मैंसे किसी ने अगर मेरी बीवी को चुआ भी तो मा की सोगंद मैं तुम सब की हर्दिया कुटों को डाल दूगा मैं तुम्हें छोड़ूगा नहीं और पुलिस रिपोर्ट बनेगी कि इसकी पत्नी ने शर्म के मारे आत्मा अध्या कर लिए आप लोग चलिए मैं आगे समाल लूँगा इस लाश को पोस्ट मॉर्टम के लिए भेज़ दो अच्छा साइब यह कुस्तो मुझे अपनी मा की सोगंद अम मैं तुम्हें नहीं छोड़ूगा मुझे बाह आने दो है मालकिन वजब हो गया क्या हुआ बलंद भाया को पुलिस ने पकड़ लिए किसलिए उन्हों ने जैसे भाइय का कभी यह हो सकता नहीं हो सकता है क्या ऐसा हो गया है हां और यह बाच शहर में सब लोग जानते हैं कौन हो तुम्हें इस घर के लिए मौत के देवता है क्या बाच भी अिए कि या आनुए यदानो मंझा प्रखबके है मंझा बाच भी इस परेदो है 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 और जाग में इसकी पत्नी का जगर मना बहुत जरूरी है नई जरूरी है गुद मानिंग हावलगर साप गुद मानिंग कैसा वो खुनी राद भर शेर की तरह धारता रहा तंग कर दिया मुझे उसको समालना यह लो चावी मैं देख लूंगा उसको अचा आ अई हो गज चेदारा अई है है हूँ हुई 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 ए हुई हुई जुँआ सुबथेंग सुबथेंग सुबथे empreended ुबथेंग जान हो एख दो जान जान बनां जान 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 得 जान जान 10 झग हुई झाओ झाओ। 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 हाई! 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 हुआ हुआ! हुआ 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 एक 보보고 हुआ! बेह्ट हुआ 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 को स slippingके कर दो सुठी क्या कैशा अपने बुन रख थे मैंने त점ा जीने के लिए अपने बच्चों के साथ जीने के लिए अपने छोटे भाईजिस के साथ जीने के लिए लेकौन उनद्र इन्दों ने हमारे सपनों में आग लगा दी कि हमारी हस्ती खेलती जिन्दगी को खत्म कर दिया लोग लोग इसे भगवान की देन समझ कर जह लेते हैं मर मर की जीते रहते हैं मैं भी मर चुका हूं सुम्ती लेकिन फिर भी जिन्दा हूं जानती है क्यों उन्हें सजा देने के लिए जो कानून की अदालत को धोका देकर बच निकलते हैं अब इस धर्थी पर कोई रनवीर कोई बलवीर जिन्दा नहीं रहेगा कि उनकी तीसरी अदालत मैं हूं उन्हें सजा मैं दूंगा इनकी ये हालत कब से है मैं दस साल का था तब से मा को इसी हालत में देख रहा हूं ऐसी खामोश चुप चुप बैठी रहती है हाँ अगर कोई तेज आवाज हो जाए तो एकदम से बढ़क उटती है ऐसे केसिस के पीछे कोई न कोई हाथसा जरूर होता है जो दिमाग पर अ इनके साथ कुछ ऐसा हासा हुआ ? है ॐसा कोई हदसा मुझे तो याद ने है ृं इनकी इलाज सिर्फ अमयरिका में होशकता है अमयरिका में हां वहाँ कुछ ऐसे केसिस ठीकíएगे इह लेकर खर्च बहुत होगा मेरी मा ठीक हो जाए, इसके लिए मैं अपने आपको भी बेच सकता हूँ, डोक्तर कम से कम दस लाख रुपए खर्च होंगे, उसका इंतराम हो जाए तो मेरे पास आ जाना मैं चलता हूँ, it's all right बाई बाई रांजेश दस लाख रुपए? दस लाख रुपए कहा से लूगा मैं? इतने सारे रुपए कहा से लूगा? रणबीर, माल पहुचा दिया ना? आरद भर को ट्रक जाएगी गुद मौनिंग डैरी अरे गुद मौनिंग, गुद मौनिंग, अंकर गुद मौनिंग, बेटा तैडी, मारूतिकार का एक नया मॉरिल मार्केट में आया है, मुझे हो चाहिए देखो बेटी, वो डिपार्टमेंट तुमारे चाचा का है, समझे ना? और चाचा तुमारे बाद टाल नहीं सकते, एक अपते में गाड़ी आ जाएगी बेटा थाइंक यू अंकर हाई कवीटा, हाई सुनिता, कैसी है तो? ठीक हूँ, कम अगर मैं नहीं आई तो तुम मेरे क्लिनिक में मुझसे मिलने नहीं आ सकती थी, क्यों अंकल? भाई तुम दोनों सहेलियों के बीच में मैं कुछ नहीं बोलूँगा सुनिता बेटा, कैसा चल रहा है तुम अना क्लिनिक? बहुत अच्छा चल रहा है अंकल, लगता है आज कल दुनिया में दुमागी मरीज कुछ ज्यादा ही हो गए है मुझे तो डर लगता है के मरीजों के चक्कर में कहीं तू भी पागल न हो जाए अच्छा तुम दोनों बाते करो हम लोग चलते हैं वह वो ट्रक का में यह बोल रहा था अच्छा सुन डाडी ने मुझे बुलाया है सोचे तुझे बोल के जाओ परना तु बार में सर खाएगी कब जा रहे है तो मैं शादी नहीं करना चाहती डाडी कैसी बातें कर रही हो बेटी तुम्हारी स्वर्गवासी माने इनके बेटे के साथ तुम्हारा रिष्टा बच्पन में ही तैकर दिया था इसलिए मने इने बुलाया है ओ डाडी हमारा बेटा सुन्दर है पड़ा लिखा है ना करने से पहले एक बार उसकी तस्वीर तो देख लो जब उझे शादी ही नहीं करनी तो फोटो देखने से क्या फाइदा सु बच्चे ये सब तो जुरूरी है ना ये सब किताबिक बाते हैं अंकल मैं साइकायट्रिस्ट हूँ सैकड़ों मरीज मेरे पास आते हैं और ज्यादा तर उनमें शादी शुदा औरते होती है और जानते हैं उनकी बिमारी के सबसे बड़ी वज़ाई कौन होते हैं उनके पत मर्द ऐसे हूँ लेकिन कुछ मर्द ऐसे भी होते हैं सुनीता जो मर्द दम तक अपनी पतने की पूझा करते हैं मैंने तो ऐसा एक भी मर्द नहीं देखा फ्लीज अंकल मेरा फैसला कोई नहीं बदल सकता मुझे क्लिनिक पहुंचना है मैं चलती हूँ गुर्भाई वीवर अंधान का नाम मिटाने पतुली हूई है भाई साथ लगता है डॉक्टर बनाने के चकर में आप अपनी बेटी को घर ग्रेश्टी की किताब पढ़ाना भूल गए आप ठीक कह रही है बेंजी मैं ऐसे बेटी की तरह नहीं बेटे की तरह पाला है अगर इसकी मा जिंदा होत तो शायद ऐसा ना होता आप फिक्र मत लीजे भाई साहब एक औरत होने के नाते मैं उसकी बीमारी समझ गई हूँ आपके बेटी मेरी बहुत जरूर बनेगी ये मेरा आप से वादा है अच्छी लगी मा ये अरे ये तस्वीरिया किसने रखी बेटे नर्वस होने की जरूरत नहीं है तुम्हें ये लड़की अगर पसंद ना भी हो तो भी हम इसे पसंद कर चुके हैं और अपनी बहु बनाना चाहते हैं क्यों जी हां जी तो फिर प्रॉब्लम क्या है हां जबरदस्ती इस pri Hessi कि कि साधी करना चाहती हुए नहीं बेटे भिलकुल नहीं इस लड़की की बीमारी क्या है ये मैं तुझे बताती हूँ और वो बीमारी तुझे दूर करनी है ये दवाईं खाती रहना, लेकिन हफते में एक बार मेरे पास आना पड़ेगा मुझे यकीन है, तीन मेहने में तुम्हें बिल्कुल ठीक कर दूगी शुक्रिया, डाक्टर गुद बॉर्निंग, डॉक्टर गुद मॉर्निंग खमेल बैठिये न, थांक्यू आपका नाम क्या है, जी महेश, अच्छा महेश, क्या तकलीफ है आपको दो साल पहले, माया नाम की लड़की से मेरा प्यार हुआ, उस वक्त मैं पेंटिंग करता था लेकिन माया से मिलने के बाद, मेरे ब्रश सिर्फ माया के पेंटिंग बनाने लगे अच्छा माया के सिवाए मुझे और कुछ दिखाई नहीं देता था छे मैंने बाद हमने ही शादी कर ली माया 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 दिन, राच, सुभे, शाम, उटे, बैटे, सोते, जागते, सिर्फ माया ही मेरी जिंदगी बन गई थी लेकिन तक्दीर को शायद हमारा प्यार पसंदी आया तीन मेले पहले माया मर गई ओ, हाँ साइब उसके मात पर मैं पंद्रा दिन तक वियोश पड़ा था डॉक्टर उने मुझे वियोशी से तो जगा दिया लेकिन माया की यहादों से नहीं निकाल सके अब जब भी मैं किसी लड़की को देखता हूँ जिसकी शकल माया से थोड़ी बहुत भी मिलती जुनती है तो दिल करता है कि उसे पकड़ कर सीने से लगा लूँ डॉक्टर अब पर्शू की ही बात है मैं एक दोस्त के घर में बैठा था उसकी दोबन कपड़े लेकर आई मुझे वो माया चैसी लगी मैंने उसे पकड़ लिया अच्छा हुआ कि दोभी बाहर खड़ा था वैसे मैं कही बार पिट चुका हूँ इतने अपमान सहने के बाद जीने को दिल नहीं चाता डॉक्टर लेकिन मैंने माया को वच्चन दिया था कि मैं खुदगुशी कभी नहीं करूँगा अब आप ही बताईए इस तरह मैं कैसे जिन्दा रह सकता हूँ डॉक्टर ने ने डॉन्ट वरी तुम जिन्दा रहोगे मैं तुम्हारे इलाज करूँगी तुम्हे एकदम ठीक कर दूँगी सच डॉक्टर हाँ ऐसे क्या देख रहे हूँ अरे वही आख वही बाल वही होट माया मेरी माया महेश महेश तु आगई माया छोड़ो मुझे मुझे चोड़ो मुझे मैं माया नहीं दॉक्टर हूँ तुम डॉक्टर हो मैं मुरीज हूँ सॉरी डॉक्टर देखा हमेशा मेरे साल ऐसे ही होता डॉक्टर मैं क्या करूँ मैं क्या करूं, डॉक्टर मैं क्या करूं पेचारा, कितना प्यार करता है अपनी पत्नी से महेश, महेश जी डॉक्टर तुम्हारी बीमारी मेरी समज में आ गई है मैं तुम्हारे onu ऐसकरणागी सम दौक्टर? हाँ, लेकिन तुम्हें वो करना पड़ेगा, जो मैं कहूंगी कहिए, क्या करूँ? सबसे पहले अपने हुलिया ठीक करो जी, वो कर लूँ हाई, राजेश हाई सुरी, इम लेट कुछ और हो दिया? नहीं क्या बात है? तुम कुछ परिशान लग रहे हो क्या करूँ कविता इंटरनाशनल फोड़ोग्राफी कॉम्पेटिशन हो रहा है और मैं इसमें हिस्सा लेना चाहता लेकिन समझ में ने आता के मॉडल किसे बनाऊ मॉडल? अरे, इतनी से बात के लिए परिशान हो क्या मैं इस काबिल नहीं हूँ? तुम? हाँ, मैं तुम्हारी मॉडल बनूंगी क्या कह रही हो कविता? इतने बड़े घरानी की लड़की और मॉडल नहीं बाबा नहीं सो वाट? मैं इसे अपना प्रोफेशन थोड़ी बनाऊंगी ये तो सिर्फ तुम्हारी खातिर फुयासिक लेकिन कविता मेरी बात तुसर लेकिन वेकिन कुछ नहीं मैं तुम्हारी मॉडल बनूंगी अच्छा ये बताओ तु मिझे क्या रूप दोगे? मेरे दिमाग में एक ख्याल है कि अवरत और जेवर दोनों का संगम इस दुनिया की सबसे बड़ी सुन्दरता है फैंटैस्टिक तु मेरे साथ घर चलो मेरे पास सब तरह के जेवर पड़े हैं जो तुम्हें पसंद आए उनमें फोलोग्राफ कर लेना ओके? थैंक्यू कविता थैंक्यू सो मच चले वाह क्या जेवर हैं इतने सारे जेवर देखकर आखें चोंजेगे अच्छा ये बताओ इनमें से पहले कौन सा पहने अरे कुछ भी पहन लो तुम्हारे जिसम पे तो सभी अच्छे लगें ये पहनो हाह, गुड ठीक है वाह लगता है आस्मान के तारे पहन कर कोई अपसरा जमीन पे आ गई सच? सच कविता लगता है भगवान ने तुम्हें देवताओं के लिए बनाया कलती से धर्ती पे भेज़ दिया इतनी सुंदर नारी किसी इंसान के भागे में नहीं हो सकती राजेश ऐसी बाते सुनके मुझे कुछ मुझे कुछ होने लगता है चलो ना तुम अपना काम करो ओके ओके जिसमेर थोड़ा इस तरफ थोड़ा बस थोड़ा चिनफ फैंटास्टिक और यह होंट थोड़े से कुले रखना प्योड़े प्योड़े रफली फ्योड़े कर फ्योड़े थुमिख सभी तुमिख सुमिख प्यार दोनों में कुछ न कुछ है जाने उसका क्या नाम है हम दोनों में कुछ न कुछ है जाने उसका क्या नाम है तौबा वो नाम न लेना वो नाम बड़ा है बदनाम है हम दोनों में कुछ न कुछ है जाने उसका क्या नाम है बादो नमना लेना वो नमना बड़नाम है हमन दोलों में कुछ न कुछ है इलकार करो इकरार करो इलकार करो दिल में क्या है इजहार करो होटों पे बात ना आए तो आखों आखों में प्यार करो हम दोलों में कुछ न कुछ है जाने उसका क्या नाम है मुझे को कहना कुछ और नहीं बस इश्ख पे कोई जोड नहीं तुम ऐसे मुझे को मत देखो मैं आशिक हूँ कोई चोर नहीं लोलो पर मेरी नींद चुरा लेका फिर भी तुम पे इलजाम है हम दोनों में कुछ न कुछ है जाने उसका क्या नाम है कोई बाद मेरे साथ करे तुम प्यार मुझे दिल रात करो अरे कुछ मेरे दिल का हाल सुनो कोई अपने दिल की बात करो मैं हूँ याद तुमारी है और मुझे क्या काम है हम दोनों में कुछ न कुछ है चाने उसका क्या नाम है बादा वो नाम ना लेडा वो नाम बरा बदनाम है हम दोनों में कुछ न कुछ है हम दोनों में कुछ न कुछ है हम दोनों में कुछ न कुछ है आर पूनों में कुछ मैं, मैं इनका फ्रेंड हूँ, मेरा नाम... है, सालाग चोरी करने के लिए आए, ने, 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 जोर, चोर, पकरो, जोर, पकरो! यह स्थील की टांग है, एक लगाऊंगा न, तो थोबड़ा फुक जाएगा है! ये लोहे का हाथ है! चमरे के जबरे पे पड़ा ना तो भी! बेटी कविता? क्या हुआ? इधर देखो. क्या हुआ? वो वो आदमी कौन था? यहां कैसे आया? तुम तुम जानती हो उसे? बोलो ना. अरे चुप क्यों है तू? बोलती क्यों नहीं? तू अपने सारे जेवर यहां पर क्यों लेके आई? बोल! वो साला चौर यह सारे जेवर कपड़े में बांद रहा था. हां? अच्छा हूँ, हम लोग सही वक्त में पहुंच गए? परना वो यह सारे जेवर लेकर चंपत हो गया हो था. तो के पास, मक्का, फर्यवी, चो, तुने मुझे दोगा दिया है. मेरी भावनों से खेला है. कविता, मेरी बात रहा. शारब! मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी. मैं तुम्हारा मून लोच लूँगी. मैं तुम्हें मार दूँगी. चुम्हें मार दूँगी... ज़नसे मार दूँगी. मा? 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 यह मेरी मा है, पिछले 15 साल से यह सिर्फ नाम के लिए जिन्दा है, यह अपनी पिछली जिन्दगी बिल्कुल भूल चुकी है और नहीं यह किसी को पहचानती है, तेज अवाज सुनकर बस पागल सी हो जाती है, इनका इलाज सिर्फ अमेरिका में हो सकता है, और उसके लिए मुझे 10 लाक रूपों की सक्त जरूरत है, इसलिए मैंने तुम्हारी जेवर चुराने की कोशिश की, मैं चोर नहीं हूँ, नहीं चोरी करना मेरा पेशा है, बस मेरी मा ठीक हो जाए, यही मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी तमन्ना है, कि वो मुझे पैचान सके, मुझे बेटा कहके पुकार सके, और इसके लिए मैं कुछ भी करने के लिए तयार हूँ, चोरी, डाका, खून भी, मैं जानता हूँ, मैं तुम्हारा मुझरिम हूँ, तुम मुझे जो चाहो सदा दे सकती हूँ, लेकिन जो कुछ भी मैंने किया है, उसके लिए मैं बिल्कुल शख मिंदा नहीं हूँ, राजेश, मा की सेवा से बढ़कर इस संसार में कोई चीज नहीं है, इसकी कदर मैं जानती हूँ, क्योंकि मेरी मा नहीं है न, आज तक मैं तुम्हें पसंद करती थी, तुम्हें प्यार करती थी, लेकिन अब तुम्हारी पूजा करोगी, राजेश अमेरिका में ऐसे कुछ केसिस का इलाज तो जुरूर हुआ है, हाँ लेकिन हर आदमी वहां का खर्चा बरदाश नहीं कर सकता न, इस बार डैडी के एक्सपीरियंस का फाइदा उठाना पड़ेगा, वो बाहर गय है, आती ही मैं उनसे बात करूँगी, लेकिन तुम्हें इस केस में इतनी दिलचस्पी क्यों ले रही हो, मैं उनके पेटे राजेश से प्यार करती हूँ, नॉंसेंस, इस बीमारी के चक्र म मैं जाता हूँ, बाद में आजाओंगा, अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, यह मेरी सहली है कवीता, और यह मेरे मरीज महेश, हलो, हलो, तुम जाओ कवीता, नहीं तो यह तुम अपनी पत्मी समझ कर पकट लेगा, क्या तुम के सुनता में चलती हूँ, पाई, एक मिनिट, डॉक्टर, इन्हें देखकर, मुझे अपनी बहन याद आ रही है, तुम्हारी बहन भी है, वैसे है नहीं, लेकिन मेरा मन कहता, अगर होती न, तो बिल्कुल इनकी जैसी होती, हालो, सिस्टर, हालो, कि सिंदा मैं चलती हूँ, बाई, बाई, महेश, महेश, मैं तुम्हारी डॉक्टर हूँ, तुम डॉक्टर हो, मैं मरीज हूँ, आम सॉरी डॉक्टर, कोई बात नहीं, इधर आओ, इंस्पेक्टर नराइन हीर, मैं शम्भू हूँ, सर, पुलिस इंफार्मर, मैंने ही बिला पंजा के बारे में आपको खबर दी थी, सर, हाँ, हाँ, मैं जानता हूँ, क्या बात है, सर, लगता है कि उनको पता चल गया है, कि मैं पुलिस का खबरी हूँ, मेरे घर के चारों तरफ उनके आदमी पैरा दे रहे हैं, और मुझे डर है साब, मुझे मान डालेंगे, तुम घबराव में शम्भू, मैं भी आता हूँ, थेंक्यू सर, अच्छा, पुलिस को गुला रहा था, अब पुलिस मेरा क्या पिकाड लेगी, नहीं बादू साब, मैं तो, तेरी एतन नहीं मात, हमारी खुफिया बात है, पुलिस तक पहुचाता है, हाँ, तु समझता, पुलिस का खबरी बनके हमसे बचाएगा, नहीं बादू साब, मैंने पुलिस की कोई मुख्री नहीं बादू साब, मैंने पुलिस की कोई मुख्री नहीं बादू साब, मैंने पुलिस की तो पुलिस की गोलियां तुझे भूम के रख देंगी इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर नरान मुझे गिरफतार करके अच्छा नहीं किया तुमने शट अप बक्वास बंकर वनना मार मार के जुबान बंकर दूगा एए तुम साला पंदरा सुर उपए पाने वाला नौकर हमको बहादुर सिंग को धंकी देता है मुझे से दुश्मनी कितने महगी पढ़ेगी तुम सोच पे नहीं सकते है क्या कर लेगा तुए अपने भाई नेता परश्राम से कहके मेरे खिलाफ करवाई करवाईगा मेरा भाई परश्राम जो तुमारा हश्र करेगा उससे पहले तुमारे साथ क्या होगा ये देखे तुम खून के आसू रोगे शित्या मात नहीं नहीं मैं किसी आलत मैंने छोड़ूगा इंस्पेक्टर मन्ने बादूर सिंग्जी और उनके साथियों के जमानत के काकज ले आयाओ वह किल सार दिखा दियो इंस्पेक्टर देख लेओ हवल्दार छोड़ दो इन तिनों को अरे आओ मन्ने के पादूर आओ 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 अरे मन्ने बोलू गुस्सा दूग दे क्या तुम्हारे घर भी नहीं आई पता नहीं कहां चली गई अच्छा विटी ठीक है मैं आपी का इंतजार कर रही थी क्यों शिला अभी तक घर नहीं आई तो इसमें इतना घबलाने के क्या बात है अपनी सहली क्या कही होगी आ जाएगी थुड़ी दिर में सारी सहलीयों को मैं फोन कर चुकी हूँ सब कहती है रिसेस के बाद शीला कालिज में भी नहीं थी अरे तो पिच्चर विच्चर देखनें गई होगी तुम तो खाम खां टैंशन लेती हो खुद तो परेशान होती हो दूसरे को परेशान करती हो अच्छा शीला अच्छा मेरी बच्ची मेरी बच्ची क्या हो गया क्या हो क्या हुआ मेरी बच्ची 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 इस्पेक्टर नरैन पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के मताविक तुमारी बेटी का खून दिन में तीन बज़े हुआ और बहादूर की जमाना शाम को पांच बचे हुए मैं मानता हूँ सर लेकिन बहादूर जैसे लोगों के पास बहुत से ऐसे आदमी है जो उनके इशारू पे काम करते हैं प्लीज सर अब बहादूर की गरफतारी का वारंट जारी करवाईए कूल डाउन इस्पेक्टर नरायन बिना किसी सुबूत के हम बहादूर की गरफतारी के वारंट कैसे जारी कर सकते हैं एक जिम्मेधार पॉलिस ऑफिसर के कहने पे भी नहीं सब कल उसने मुझे पॉलिस स्टेशन में धंकी दी थी अगर नहीं तो इसका मतलब यह किस वर्दी का कोई रुद्वा नहीं कोई अपनी जान पर खेल का दुश्मनी मोर लेकर उस शरी बदमाश को गिरफतार करें और पॉलिस डिपार्टमेंट के तरफ से उसे इनाम या तारीफ मिलने के बजाए उसे अपनी बेटी की खून में डूबी भी लाश मिले अगर यही सिरा इस नौकणी का इस वर्दी का तो कौन अपनी डूटी नभाएगा सर कौन चंता की रखवाली करेगा कौन इंसाफ करेगा तुम्हारे साथ इंसाफ किया जाएगा तीसरी अदालत तुम हाँ मैं आज तुझे सजा देने आया हूँ मौत की सजा बाद और मात से ने डरता तीसरी अदालत हाथ में स्टेन गन लेके काहिरों की तरह किसी को मारना मर्दान की नहीं है किसी की बेटी को गिराय के आज में उसे मर्वा देना मर्दान की होती है किस की बात कर रहे हैं तुम इंस्पेक्टर नाराइन की बेटी की क्या सबूत है कि मैंने उसे मर्वाया सबूत अबर बहस कानून की अदालत में की जाती है तिस्री अदालत सिर्फ फैसला करती है अब दिखा अपनी मर्दान की पाउड़ लूड़! राउड़! गाउड़! अब राउड़! कर राउड़! बाउड़! ऑउशड़! गएड़! चकार नठाड़! अचने फाउड़! हुआ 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 हुआ! लकी की काझए हुआ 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 नह् a! खणous कौआ हुआ हुआ! म Γूसροयक्त श diffé रवत द dárımheen! पर जाने पर दो नहीं है उपर ते की रहा है तेसरी अदालत संदाबाद कौन है ये तीसरी अदालत क्या कर रहा है आप लोगों से गिरफदार करने के लिए मैं आप सब के खलाफ दिली में रेपोर्ट करूँगा कल तक वो छोड़े छोड़े लोगों को मारता था आज उसने मेरे भाई नेता परचुराम के भाई को मर दिया हम नेता हैं जनता के रहनुमा हैं हमारे संब्धियों के इफादाद अगर पुलिस नहीं कर सकती तो क्या दरूँथ है पुलिस डिपार्पेंट की पुलिस काफी अलर्टे नेता जी हम जल्दी उसे गिरफ्तार कर लेंगे कब कर लेंगे आप उसे गिरफ्तार आपके पास उसका अता पता हुलिया तक नहीं है मैं इंसानियत के नाम पर इंसाफ के नाम पर दीस भी अदालत को गिरिफतार करने वाले के लिए पांच लाक रुपए के नाम का एलान करता हूं गत शनिवार को तीसरी अदालत ने बहादर नाम के एक व्यक्ति के हट्य कर दी इस विशे में नेता परुश्राम ने तीसरी अदालत के ग्रिफतार करने वाले को पांच लाक रुपए नाम देने के खुशना की है पांच लाक पांच लाक रुपए का इनाम रखा है तुम्हें पकड़ने के लिए पांच लाक जिस जगह इंसाफ बेबस हो जाए जहां कानून के लंबे हाथ बांधिये जाएं वहां तुम्हारा कानून इंसाफ करता है तीसरी अदालत हमें वाकी तुम पर फक्र है मैं भी आपके मदद के लिए आपको शुक्रियादा करते हूं रिंदन साहब जब तक सांस में सांस है तीसरी अदालत का इंसाफ जारी रहेगा आप मुझे यहां क्यों लाई है डॉक्टर दिमाग की शांती के लिए ऐसी खुबसूरत जगह पर आने से तुम्हारे दिमागी तनाव कम होगा दिमाग को सुखुन मिलेगा ओ तो यह भी एक तेरे का इलाज है बिलकुल देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ तुम पेंटर हो ना अपने शौक में इतना ढूब जाओ कि दिमाग कुछ और सोची ना सके महेश महेश क्या हुआ महेश मेरे ऐसा क्या के दिया कि तुम रोने लगे यही वो जगह है जहां मैं पहली बार अपनी पत्नी से मिला था ओ माई गाड इसी जगह इसी जगह में पेंटिंग करने आया था कैन्मिस फिट करनी के बाद मैंने मूड कर देखा वो खड़ी थी इसी जगह वो खड़ी थी मैं तो उसे देखता रह गया ऐसा लगा कि बगवान ने मेरे सामने एक जीती-जागती पेंटिंग खड़ी कर दिया मैं उसकी तरफ पड़ा, वो मुष्कर आयी, मैं भी मुष्कर आया मैंने उसे कहा कि मैं तुमसे प्यार करने लगाओं उसने नजरे चुखा ली और धीर ऐसे बोली तो करो ना, मैं दीवाने की तरह उसे लिपड़ गया महेश, मैं तुम्हारी डॉक्टर हूँ हाँ, तुम डॉक्टर, मैं मरीज, ये क्यो होता है मुझे मेरी समझ में नहीं आता है, मैं क्या करूँ कोई बात ही, शायद मैं ही तुम्हे घल्ट जगा ले आई हूँ चलो, दूसरी जगा चलते हैं हाँ, चलो अगर तुम ऐसी खुबसूरत ऐसी शान्त जगह पर घुमोगे तो अपनी पिछली सारी यादे भूल जाओगे और तुम एकदम ठीक हो जाओगे अरे वहां कहा रोग गए आओ ना क्यों यह जगा अच्छी नहीं तुम्हें पसंद नहीं आई इस जगा को मैं कैसे ना पसंद कर सकता हूँ यह वही जगा है जा मैंने पहली बार अमरित का मज़ा चका था अमरित? हाँ अमरित बाहर बिजली चमक रही थी हवा शरीर में घुद्गुदी कर रही थी हम दोनों जजबाती हो गए एक दूसरे में समा गए यह प्यार हमारा पहला कौवारा प्यार था मेरे होट जब उसकी कौवारे होटों से खग रहे उस प्यार का सुवाद अब तक मेरे होटों में बसा हुआ है वो प्यार, वो प्यार, नहीं, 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 नहीं नी जीू, मुझे प्यार करो, मुझे बहुत प्यार करो, अपने होट मेरे होट से लगा दो महेश, महेश, छोड़ो मुझे माया वे, मैं चल गई, मैं चल गई, निकल गई, ये मेरे जोनों तिरी मेरे प्यार भरी बातों में आग लगई जी बरसातों में प्यार की दो चार मुला आखातों में आग लगई लगई आग लगई जी बर्सातों में ये मेरी प्यार बरे बातों में आग लगई जी बर्सातों में तेरे लिए मुझे को छोड़के हाँ ये मेरा दिन गया ठेरे लिए मुझे को छोड़के आये मेरा दिन गया छूने से तेरे मेरा बतल बंकी जावन खिल गया जादू है क्या तेरे हाथों में जादू है क्या तेरे हाथों में आग लग गई जिबर साथों में चार की दो चार मुला आटों में आग लग गई जिबर साथों में आग लग जिबर साथों में आग लग लग जिबर साथों में आग लग जिबर साथों में हमने उठाले कसमे कई वादे कई हो गई कुछ देर पहले हम थे कहा जाने कहा आग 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 लग जिबर साथों में आग लग लग जिबर साथों में दॉक्टर तुम डॉक्टर हो मैं मरीज हूँ हलो अगल मैं उसे शादी करना चाहती हूँ आपको डाडी से बात करनी पड़ेगी यह क्या कह रही हो सुनीता एक शादी शुदा आदमे के साथ शादी करना चाहती हो यह कभी नहीं हो सकता तुम्हारी शादी मेरे पसंद के लड़के से होगी समझी नहीं डाडी मैं महेश की सवा किसी और से शादी नहीं करूँगी अरे कौन है ये महेश, तुम्हे कहा मिला था? मेरे क्लिनिक में मरीज बनकर आया था बहुत खुब, अब उसने तुम्हें मरीज बना दिया उसकी पत्नी मर चुकी है डाडी लेकिन वो अपनी पत्नी से इतना प्यार करता है कि मैं सोच भी नहीं सकती और मुझ में उसे उसकी पत्नी नजर आती है क्या? सुना करम विर सुना तुमने उसे इसमें उसकी पत्नी नजर आती है कल उसे और लड़की मिलेगी, उसे पत्नी नजर आएगी उसे प्यार करने शुरू कर देगा नहीं डादी, मुझे यकीन है, ऐसा कभी नहीं होगा सुनीता, तुम है उसके प्यार पे पूरा भरोसा है? हाँ, अंकल महेश महेश? तुम? सुनीता बेटी, यही है वो लड़का, जिससे मैंने तुम्हारी शादी तै की थी और यह बिचारा बिलकुल कंवारा है, जिसरा रामचंदर जी ने सीता को पाने के लिए धनुश दोड़ा था, इसने तुम्हे पाने के लिए तुम्हारी जिद तोड़िये कंग्रेशुलेशन्स माइ बोई, तांक्यो साम तुम सब लोग मिलकर ड्रामा करते रहे, यू चीट, तुम डॉक्टर, मैमरी, सुरिता बैटी, अपने होने वाले साथ सुसर के पाउच होगा, इतनी हिम्मत, शादी करना चाहती है, उस चोड से, उस चोड नहीं है, अपने मां के इलाज के लिए उसे पैसों की जरूरत थी, ऐसे दो टके के जरूरत मंद गरीब इस धरती पर बिखरे पड़े हैं, लेकिन मखमल में टाट का पैबन लगाना हम अमीरों का काम नहीं है, हम तुम्हारी शादिया ऐसे घर में करेंगे, जहां दौलत तुम्हारे पैरों में बीची रहेगी, नहीं चाहिए मुझे दौलत मुझे प्यार चाहिए, अपने पसंद का जीवन साथी चाहिए, चुप रहो, तुम अभी बच्ची हो, अपना अच्छा बुरा नहीं समझ सकती, मैं बालिग हो चुकी हूँ, और अपनी जिनगी का फैसला करने का कानूनी अधिकार है मुझे, जादा मू चलाओगी तो और मारूंगा एक, मार डालिये मुझे, चालने लीजिये मेरी, लेकिन मैं शादी करूँगी तो राजेश से, सिर्फ राजेश से, समझ में नहीं आता, कौन सा भूत चड़ गया इस लड़की पर, यह भूत नहीं, दिवान की यह भाया, और इस दिवान की का सिर्फ एक इलाज है, कहा रहेगे तुमेरी डॉक्टर सेली, अब तक तो आजाने चाहे था, आते ही होंगे, हाई कवीता, तु भी कमाल करती है सुनीता, अकर शादी करवाने वाले पंडित लोगी देर से आने लगे तो होली शादी, पता है रजिस्टर कब से इंतिजार कर रहा है, दूसरे गवा को लाने में देर हो गई, यह है वो, मेरे मंगेतर महेश, मंगेतर, अरे यह तो वही ह है न, तेरे मरीज, हाँ सिस्टर, मैं बिल्कुल वही मरीज हूँ, इनसे मिलिए यह, समझ गया, समझ गया, यह तुम्हारे मरीज है, ए मुबारको ब्रादा, चलो चलो यार, रिजिस्टर साब इंतिजार कर रहे है, हाँ, चलो, आप में से राजे शुर कमीता कौन है, हम है, और विट्ने सिस, हम दोनों है, आप लोगों का रिष्टा, यह मेरी कजन है, और यह मेरा भाई है, यहां साइन कीजी, ए राजे, क्या आदिक करने आ है, थाँ हुआ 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 है आझन नखने PAUL प्रेमियों के दिल अंची मज़ कर उड़े ओ आशिकों के नाम एक दुझे से जुडे जुडे, जुडे, जुडे हिप हुरे, हिप हुरे, हिप हुरे, हिप हुरे प्रेमियों के दिल अंची मज़ कर उड़े आशिकों के नाम एक दुझे से जुडे, जुडे हिप हुरे, हिप हुरे, हिप हुरे आशिकों के दुझे से जुडे हिप हुरे, हिप हुरे पूले, बूले, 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 होड GUY!! ये दुनिया चलती कलवार है, ये दो दिनों की दिवार है ये दुनिया चलती कलवार है, ये दो दिनों की दिवार है मेरी मुहाबत इस पार है, तेरी जवानी उस पार है हो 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 भी जने दुनिया के लोग कितने बुरे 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 हिक हिक पुरे हिक हिक पुरे हिक हिक पुरे हिक हिक पुरे प्रेमियों के दिल बंच परकर उड़े हो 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 आशिकों के ना ये खे दुझे से जुडे हिक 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 पुरे एक जरूरी एइलान सुनिये ये डाकू ज्वाला सिंग का फोटो है ये बीस करोर रुपय के हिरे चुराकर जोदपूर से भाग गया है ऐसा ख्याल है कि ये बंबई आ रहा है 25 साल पहले ये ज्वाला एक पुलीस आफिसर था इसकी नाजायज हरकतों की वजह से इसे दिपार्ट में इसे निकाल दिया गया था अब 10 सुन और 15 वेकैतियों के सिलसले में पुलीस इसकी तलाश में है इंस्पेक्टर अमरनाथ वाँ भाईजवालाव वाँ मजा आ गया बाग्या वाँ वाव वाव भाया मनने जबसे अपनी मागी कोक से जणम ली ओ जेबर का जंदा कियो लेकिन बैन के टके इतने ख़पसुरत किम्ती ही रहे है मनने एक साथ का बेरी देखा भाई हाँ निता जी मैं जल्दी से जल्दी इस मुल्क से बाहर जाना चाहता हूँ इन हीरों की कीमत है खबर ने कर दिया है नेता जी मनने तो बोलनू जब तक आप है कानून पूलिस के कर लेगा ड़कू जी जब तक इनकी 46 में आप है कोई बेन कटका तवारे शरी से चोटा सा बाल बीर आउगाट सके संजो के नहीं वो तो ठीक है लेकिन अगर तुमने जरा सी भी चला की दिख करना मनने नेता जी से बिगाड़कर अपनी मेरा मतलब मरना है क्या क्यों नेता जी मुझे इस पर पूरा भरोसा है तुम्हारे खाने पीने का यहां जिदाम कर दिया है कल शाम को तुम से मिलने आओंगा ठीक अरे डाको जी मनने तो बोलू आपकी हिपाजत के लिए गेस्ट हाउस के चारो तरफ दो चार बेहन के टेकर लगा दूँ मेरे तीन आदमी तीस आदमियों के बराबर हैं जैचन मनने मालूम है मननने मालूम है चलो जैचन आया हीरे जी मेरा मतलब मनने इतना जी बड़े मोट अरे सेट जी आप यहाँ क्या भाया प्यासा कुवा के बाद जावे कुवा थोड़ा प्यासे के बाद आवे अचा अचा बेठिये आये सहरेarta लगेघायए बरुलीत-रचा मुतलेद के बंद दौंध मतलब स्पिदम्हे बंद करते हैं ंपस नहीं कि लुके अगे सबसें ने तो मक्रा थै को क्योंने बंद करत या थे डी आपिայेख़्न मन्ने जो आदमी काम का लाग है उसकी पूरी खबर रखो तैने भला ही चोरी गंदा छोड़ दिया हूं लेकिन चोरी के माल को लूटना चोरी ना हुए तुम कहना क्या चाते हो सेथ तैने जवाला डाकू का नाम सुना है वही बीस करोण के हिरो वाला वही बेन का टका तै वो हीरे लाके मन्ने को दे दे मन्ने तै को दो क्रोड़ पर दे दूँ सोच ला भाया जिंदगी की सारी जुरूरत एक जड़कना पूरी हो जाएंगी चोर सोचता क्या है रजेश इससे अच्छा मोकर तुझे फिर कभी नहीं मिलेगा बोलो भाया तुम ठीक कहते हो सेथ चोर को लुटना जोरी नहीं खुश्यारी होती है मुझे ये सौदा मन्जूर है अरे इधर नहीं इधर नहीं है इधर कवो उड़लो यहाप क्या कह रहें डर आखे में जाती देखी गई अब पवय में ज्यादा तर बंग ले बड़े-बड़े बिजनसमेन के हैं इसलिए एक ही जगा है जहां जुआला जाकर छुप सकता है और वो है नेता परशूराम का गेस्ट हास अगर जुआला वहां नहीं हुआ डरी तो नेता परशूराम अब आप कमिशनर बन जाएगा बेट है यह तो आग से खेलने वाली बात है डरी फिर भी आपकी कमिशनरी के लिए और जुआला जिसे आदमी की गिरिफतारी के लिए मैं इस आग में छलांग लगा हुआ हलो करमवीर स्पिकिंग करमवीर मैं बोला हूँ जुआला नेता प पर शुराम के गेस्टाउस में छुपा हुआ है अपने लोगों को गेस्टाउस के चारो तरफ फैला दो ताकि आने जाने वालों पर वो नजर रखें हम लोग बाद में वहां जाएंगे जुला कल शाम को पार्टी हीरे लेकर सारे पैसे देदेगी मेरे जाने का क्या हुआ नेता जी कल रात को बारा बजे एक मोटर गोट मड आइलेंड से तुमें ले जाएगी इंटरनेशनल वाटर्स में एक शिप खड़ा है उसके जरीये तुम जहां चाहो मान गए नेता जी आपके हाथ वाकि कानून से ज़्यादा लंबे है तेसरी अदालत से ज्यादा लंबे नहीं है कानू तुम जरू करके कानून से बचने वालों के लिए तीसरी अदालत और तुम्हारे लिए पहचाना कुद्धे बलवन्थ तुम्हां मरनाथ वही बलवन्थ जिसे भाई की मौत के जुर्म में तुने ग्रिफतार किया था वही बलवन्थ जिसकी बीवी को जिन्दा जला देने का हुक्म दिया था तुने वही बलवन्थ जिसकी हस्ते खेलती जिन्दी को तबाह बरबाद कर दिया वही बलवन्थ आज तरी मात बन करा है वाई! 으리 रिर फीर! और! और! Aaaaaah! आएई! कि分... इस लोग अचर्द अचर्द है! नाएईएएएएएएए! खटारक्षारक्षार्णा! PET आयि, नयि, नयि, नय बल्मण! नयि, नयि, नयि! नय! तिस्री अदलत? लेन के शिजवे वैभीी जुम साटके ले कि अ मुण है, हमें जुम स्टानों औरेयों कि लोता है, ब साटको सी then About all कि बिताए तकान कि नहाज है कि उन खुय chairman तकि नहाई तकि अज़ एनिताए तकान फंछ अटेट...! तों तीसरी अधालत नहीं सआला थाना उन दोनों का खूण करके भग नीज़ तो क्या जॉन यह लुगत मैं तो तो तुम तीस्री अधालत के साथ कि उसकी मदद कर रहे थे अरे मैं इन हीरों में भागीदारी नहीं करूँ यह हीरे और अपने आपको मेरे हवाले करो चलाओ देखो दोस्त इस मामले में टांग मत अड़ाओ वरना मैं दोस्ती का भी ख्याल नहीं करूँगा समझे चुप चाप मेरी बात मान लो वरना अच्छा वाब अच्छा हीरे हुआ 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 ह हुआ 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 है कि दो लुए है कर दो कर दो करो रुपए दे सेट ओ कवे मन्ने से प्यारे से बबुआ को दो देदे कर दो कर दो करद के दो दो कर कर दो कर दो कर कि दोग मन्ने हिर दोare इत दो कर दोगरो दो ही को . कर दो दर्वाजा खोलो मन्ने पंचर हो गयो तो आप है वो चोरी के माल के खरीदार मशूर जैचन जी अरे काई काई जैचन जी मन्ने तो आम मन्ने मुद्धा तंज हो गयो जी अरे मन्ने मन्ने के वाप लो यह मौत की लंबी सिनन नी वन्ने से दूर कर ले हेरो का बैग हमारे हावाले कर दो वरना यह पिस्टोल चल पड़ेगी नहीं मन्ने बोलू कि चोर-चोर मोसरे भाई हो वह है फिप्टी पिपी खर लो गया बाट के खाने क्यान था माली नहीं मेरा बैग किठेगा है हीरे कहा है हीरे कहा है हीरे कहा है मननना मारो मनने लक्ष्मी मैया की कसम मनननी पता वो वो बैन का टक है राजेश हम तीनों को चूरा लगा आगे मनने बोलू आपको नया पपलू सोचयो नया पपलू सोचयो भाई बाप राजेश राजेश महीश क्या पत है राजेश कहा है वो तो घर पे नहीं है अंदर कौन है राजेश की माता जी लेकिन बात क्या है राजेश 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 क्या बात है बेटे राजेश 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 इन्हें अस्पता ले गए जहां इन्होंने चुड़वा बच्चों को जन दिया बेबस बेघर लाजार को हम अपनी घर ले आए इन्होंने पता लगाया कि इनकी पती शहर से कहीं दूर चले गए थे और पुलिस को शक था कि शयद वो जिन्दा भी ना हो इस दुखिया पर पिछली सी तूट पड़ी सुनो जी बोलो जी मेरे मन में क्विचार आया है अच्छा हाँ इतने साल होगे हमारी शादी को डॉक्टर ने भी कहा है कि हमारे बच्चा होना मुश्किल है पिचारी सुमती के लिए दो बच्चों को पालना मुश्किल होगा क्यों ना हम एक बच्चा गोद ले ले एक तरह से उस पिचारी की तकलीफ पढ़ जाएगी और हमें उलाद का सुक्ष मिल जाएगा ये तुम क्या बात कर रही हो लक्ष्मी वो बिचारी वक्त की मारी वक्त की सताई एक मजबूर आउरत है तुम उसकी मजबूरी को अपने खुदगर्जी के लिए खरीदना चाहती हो ऐसा मैंने कब कहा वही तुमारे कहने का मतलब तो यही निकलता है देखो ममता इस दुनिया की सबसे अनमोल चीज होती है अवरत हर चीज से अलग रह सकती है अपने अवलाद से नहीं ये बेकार की बाते तुमने सोची कैसी चलो सोजा फजर दोजा ल는지 क्यों अवलादी गोगए सुमती मैं! सुमती है सुमती मैं! य काँ चलीका? तुम्स हो अच़ कोच़ होई कि आया इस संसार में इंसान सिर्फ सहारे के साथ ही जिया करता है मेरा घर जल गया पती न जाने कहां खो गया बे सहारा नदी के किनारे पड़ी थी आप सहारा न बनते तो शायद बच्चों को जनम दिये विना ही मर जाती आपने मुझे बहन बोला है इसलिए एक बिंती करती ह अगवान ने मुझे दो बच्चे दिये हैं और मेरी भावी का अंगन सुना है मैं अपने खुशी से अपना एक बच्चा लक्षमी भावी को दे रही हूं बहन का तौफा समझकर कबोल कर लो चनम देने वाली सामने रहेगी तो पालने वालों को अला से सच्चा प्यार नही मिलेगा इसलिए जा रही हूं भगवान तुम सबको खुश रखे इसका मतलब है राजिश मेरा सका पाई है मैं अभी आया कविता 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 कव वा वा कविता वा रजेश में यहा हूं रजेश में यहा हूं तर्वाजा खलो राजेश कविता कविता मां का है महिश महिश दू बढ़ कर दिया और तुमारी मां को उठा ले गया और कहके गया है जब तुम हीरे लेकर पहाड़ी वाले खंडर मेंचाओगे तब तुम्हारी मां मिलेगी कि तूने मेरी माँ को ले जाकर अपनी मौत को दावत दिये कि राजेश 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 कमीने तू मेरी माँ को उठा के ले गया मैं तुझे जिन्दा नहीं छोगा कि राजेश एक मैरी बात तो सुन मै Alter मेरी बात सुन राजेश मेरी बात सुन लाजेश रुखा कि अब मिरा पाइट तु फिर बले मुझे जान से मार देने तु नहीं जानता तू मैं सड़य भाई है तू जूट मोका मैं सच कह रहा हूँ भाई मा की किसं तू मेरे साथ घर चल और अगर फिर भी तुझे यकीन आए ना तो मा के सामने जितना तेरा दिल चाहिए मुझे मार ले ना तू कि चल कि आओ कि मा तू थीक तो है ना माँ यह राजेश है राजेश यह मेरी माया है यह मेरै टैटी है बच्पन से इन्हों नहीं मुझे पाला है माह राजेश को यकीनन आ रहा कि हम सगय भाई ना यह सच में राजेश चल पहले का चन्म हमारे ही सामने हुआ था हमारे कोई अउलाद नहीं थी इसलिए तुम्हारी मा एक बीटा हमें दे गए थी हाँ राजेश राजेश पेरे भाई राजेश पेरे भाई अरे ढूड़ना तो पड़े गाई अग भारो में साव लिखा है कि जुआला डखको परस राम नेता का कूट तिसरी राजन ने किया है और पुलिस को वठे है हीरे मिले नहीं है और ये राज हम तीनों जानते हैं कि हीरे अब राजेश के पास है मनने तो बोलू कि राजेश को अब ये क्यामरा यह क्यों चुपाए अरे भाईया इसमें इक बहुत कीमती तस्वीर है तीस्री आदालत की्टे चलौ जल्ली से HAS से डेवलक्व करके देख ओई भात काम है मुझे तीस्री आदालत से कि ये धो यह तीसरी आदालत है हां क्या तू मैंसे जानते हूं अरे लेकिन यह तो सुनी तक अंकल है अच्छा तो इसके दो रूप है इसे पकड़ कर कानों के हवाले करता चाहिए इडियोड़ की जी। नमस्कते बाबजी। नमस्कते bipolar जी। नमस्कते बाबजी। नाम नमDay बारिश। वभेश, जोर buck महेश, तुम, यह, यह सब क्या है? यह उस कानून की पकड़ है, जिसे आज तो कोई मुझरम बचने सकाय तीसरी अदालत। तीसरी अदालत? पागल हो गया तुम। पागल तुम हो। जो बेरहमी से खून की होली खेलते हो। जिसका सबूत यह है। इतनी बड़ी एस्टेट का मालिक, लोगों की नजरों में इंसानियत का देवता एक खूनी है, एक हत्यारा है। यह देखकर इंसानियत भी खून के आशु भादेगी। इंसानियत जरूर खून के आशु भाएगी। इसलिए नहीं के मैं तीसरी अदालत हूँ। बलके इसलिए के तुम जैसे बेवकुफ नौजवान, इंसानियत की हिफाज़त करने वाले, इस इंसान को मिटा देना चाहते हो। कानून से बढ़कर रिफाज़त करने वाला इस अनसार में और कोई नहीं है। और हम तुम्हे कानून के हवाले करेंगे। मट नाम कानून का मेरे सामने। कहा था वो कानून, जब बिलार पंजा कानून की गि eggplant में आये। क्या कर रहा था कानून जब इंस्पेक्टर नारायन की बेटी का खतल किया जा रहा था इंस्पेक्टर अमर नाथ जिसने मुझे पर जूटा इल्जाम लगा कर मुझे लॉक अब में बंद किया था जिसने मेरे घर को आग लगवा दी थी, जिसमें मेरी संतान पैदा होने से पहले ही, मेरी पत्नी के साथ जलकर मर गई, उस वक्त के कानून क्या कर रहा था, मैं पूछता हूँ कहा था कानून? मैंने कसन खाई है, अपनी पत्ने की, अपनी संतान की, अपनी आखरी सांस तक, मैं कानून का नाजायस पैदा उठाने वाले भेडियों को घत्म करता रहूँगा, मिताता रहूँगा, और अपनी कसम पुरी करने के लिए, तुम बच्चे तो क्या, दुनिया की बड़ी से अबरी ताकत मुझे नहीं रोग सकती, नहीं रोग सकती, नहीं रोग सकते, रस्ता मे आने वाली, हर ताकत का मैय, मिताकर रख तुगा! रहा जाज जो जो अर जुझ सोब फ़र प्ड़्स करेंगा हुएंदान जाजा जड़र टे जबाएंदा जाजा जाजा जे जड़रा का समय जाज़र प्रिवड़र का। प्षूश्ट दरो नहीं मैं तुम्हें मारूँगा नहीं क्योंकि मैं सिर्फ उनका खुन बहाता हूँ जो दूसरों पर जुम करते हैं तुम दोनों को मारकर मैं अपनी आत्मों पर बोज नहीं नहीं नहींदा मैं जानता हूँ इस तस्वीर का नेगेटिव तुम्हारे पास है जिसके जरिये तुम मुझे अदालत के कटायरे तक ले जा सकते हों लेकर मैंने कानून और अदालत का खिलवार अच्छी तरह सीख लिया है जिस तरह बिल्ला और पंजा बच गे थे उसी तरह मैं भी बच निकलूँगा लिसन बॉइस नो डॉंट टाइट एवर कम इन माइफ यह वह इनकी बातों में कितनी सच्चाई है बक्वास अपने हिसाब से अगर हर एक अपनी मजबूरी बना ले तो इस कानून, इस सरकार और इस देश की ना ही कोई कीमत रहेगी और ना ही कोई जरूरत मैं तीसरी अदालत को कानून की अदालत तक जरूर ले जाओंगा और देखूंगा कि उससे मौत की सजा से कौन पचाता है क्या बात है जरी? कुछ समझ में नहीं आ रहा है ना कोई चोट का निशान है ना कोई नस्खराब है लगता है कोई बहुत इमोशनल जजबाती सद्मा पहुंचा है जिस से दिमाग एक जगए पर आकर रूख गया है आकर फंक्शन नहीं कर रहा श्छ्ण्ट्ट्ट क्यां प्रो можешь क्यांव जन सुन मेंए क्याओ जिसा इसके जाए बखखए Gणार। सुटी पूदए बच्टी सुमादी, सुमादी मैंड़ी सुमती, क्या हो गया तुम्हें सुमती, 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 सुमती देख, मैं बलवन, बलवन, सुमती, देख, सुमती, मैं तुम्हारे पत्नी बलवन देख, सुमती, मैं तुम्हारे पत्नी बलवन देख, सुमती, मैं तुम्हारे पत्नी बलवन झाल झाल तुम से बना मेरा जीवन सुन्दर सपन सलोना तुम मुझे से खपा न होना कभी मुझे से जुदा न होना तुम मुझे से खपा न होना कभी मुझे से जुदा न होना जब मैं दू आवाज तुम जल्दी से आ जाना तुम तुम तो हो मुस्कान मेरी आसो ना बन जाना तुम मुझे को हसना आता है आता नहीं है ओना तुम मुझे से खपा न होना कभी मुझे से जुदा न होना तुम मुझे suivreे कह था कर चसा हो ए Cle होना नहीं होना था झा़भवववश का नहीं भोनम estाई रख तुम मुझे आता जाना दो होना होना यक्त बजस empowerment जडिए बवान आता है सुने प्यार के मंदिर में मन का दीप जलाओं मैं बैठो मेरे पास जड़ा गीत फिर वही गाओं मैं गीत फिर वही गाओं मैं याद दिलाओं वो भूला सुन्दर सपन सलोना याद दिलाओं वो भूला सुन्दर सपन सलोना स्नुन्दर सपन्दर सुन्दर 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 यादी तुम मुच से ख़पा न होना कभी मुच से जुदा न होना तुम से बना मेरा दीवन सुन्दर सपन सरोना तुम मुझ से ख़पा न होना कभी मुझ से जुदा न होना सुमती बेहन बेह जाना मुझे तुम लक्षमी बेहन हो और यह राम ओतार भाया है तुमारा बेटा कैसा है कैसी बाते करते हूं मेरा नहीं हमारा बेटा उसे सब कुछ मालूम हो गया है दोनों भाई एक दूसरे से मिल भी चुके हैं अच्छा दोनों भाई हाँ भाया राजेश और महेश दोनों सगे भाई हैं दोनों जुड़वां पैदा हुए थे और इसे मिले यह दोनों तुमारी होने वाली बहुए हैं कविता और सुनीता हमारी बेटी कहा है बुलाव ना उन्हें बहन जी वो दोनों एक बहुत ही खतरनाक मुझरिम तीसरी आदालत को पकड़ने गए हैं क्या सूच रहे हो हमारी बेटी किसी खतरनाक मुझरिम को पकड़ने गए हैं भखवान न करी हुने कुछ मेरा दिल खबरा रहा है मेरे बच्चों को मेरे पास लिया हूँ गवरान ही सुमत ही तीसरी आदालत से हमारी बच्चों को कोई नुकसा नहीं पहुंचेगा ये लो चलो राजेश हम ये फोटो फॉरन आई जी साब के पास पहुंचाने हैं एक बार फिर सोच ले भाई क्या तीसरी आदालत से टकराना ठीक होगा अरे डरते क्यों हो भाई अब तक मैं अकेला था कभी किसी से नहीं डरा लेकिन अब तुम मेरे अपने सग्य भाई मेरे साथ हो हम दोनों सारे समानी से भी टकरा सकते हैं चलो अरे भाया तैका कोई भेन का टका सका भाई भी है यह मन्ने को पता चला धेर खुसी हुई क्या चाहिए तुम्हे मन्ने की भाई बंदी सिरफ दालत से है देख बबुआ तै मन्ने को वह हीरे देदे ने तो तै दोड़ा भाईयां को मन्ने जमीन में जिन्दा करवा दूँ क्या हीरे तुम्हे नहीं मिल सकते है क्यों नहीं मिल सकते है क्योंके वो हीरे तीसरी अदालत के पास है तीसरी अदालत है यकीन नहीं आता तो यह फोटो देखाऊ जमाला को मारके वो हीरे ले गया यह तो हमारा पूराना ड्राइवर बल्वंत है बल्वंत है अरे भाया मन ने तो इसे बहुत बड़ा अमीर आदमी सेट करा मेर के नमसे जार हुआ है करम भी इसका मतलब यह हुआ कि तीनों रूप एक ही आदमी के हैं अरे भाया यह भैन कटका बैग में चपल देने वाला है का यह कीमत करियोग है इसके जूटोर शच का फैसला दो हम पड्डे पर ले जाके करेंगे फिलाव थो यह तीसरी अदलत के लिए हमें तीसरी चाल चलनी पड़ेगी लेज़र इन दौना को है जैं चल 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 वो दोनों घर पर नहीं है घर पर नहीं है? कहां रहे होंगे? आप घर चलिए, हम उन दोनों को ढूंड के लाते हैं Don't worry, I'll try to find them out जी तुमती राम सेंग टॉक्टर परकाश टॉक्टर परकाश टॉक्टर परकाश यह यह सब क्या हो गया? कौन आता है यहां? कुछ गुंडे तुम्हारी तालाश में आये थे तो मैं यहां ना पाकर मेरी हजार कोश्चों के बावजूद भी सुबती भावी को उठा कर ले गए मताता हूं तुसरी अधालत तु कौन आप्रामजादे? मनने वह भेन के टके बलबीर और अनमीर का दूत हूं वह ताय के पुराणे मालिक वह कुट्टे अभी तक जिन्दा हैं हाँ बाया, कभी कुट्टे भी जल्दी मारें हाँ वह जन्दा है, और मनने तैको एक और बात बताओं तैकी धरम पत्नी उनका कप्ज में क्या पक्या है? कहां मेरी धेम पत्नी? अरे, आम जादे कुट्टे की ओलाद, बताका है नहीं तो तुझे जाल से मागा लूँगा अरे, आरे मनने के कर दान चोर, वर्ना मेरी धोती खुल जाएगी मैं तेरे जैसे की धोती नहीं खोलता, कुट्तेक तेरे जैसे की खौबडी खोलता हूँ अरे, मनने की खौबडी कुलने जाख के भाये था अरे, भाया, जरा ठंडे जेमाक सासोच अगर मनने तय का जवाब लेकर उदा दो घंटे के अंदर ना पहुंचा तो वो कुट्त है तै की दरम बद्धी को जांदे मार देंगे जून में कले वूड पाड़के नीचे से बोल साले कैसा जबाब चाहिए तुम्हें अब आयने तया लार पे रनबीर और विलबीर का सोना लेकर तैन नोदो ग्यारा हो गया था कल ठीक पांच बजे तै वो सोना लेकर घोर बंदर के किले पहुंचाई ओ वासे कटे जाना है मनने तय को बताओ और हाँ वो डाक्कु जी मनने का मतलब है वो भी लेकर आयो आई का हां چले था है हुआ के किसी बैन के टके के हीरे जवारा मेरे पास नहीं है कैसे जिस ओर माहिश तो क्यारे थे कि वो हीरे तै के पास है जाजस वाक मैश कले वह आड़ेह भी उन फिरएं के कब जह में हैं किह की एकिए करूं भाया तो अच्छी तरह से जाड़े की रणबीर अबबीर लाल्चिक कुट्त हैं सोने और हीरे के वास्ते वह अपनी सकी मां का खून कर दें अगर टैना है ना भाया मनने डर लागे कई तैक की धरम पत्नी का खून ना कर दें कि तेरी वज़े से मेरी बेटी बागी हो गई मैं तुझे ऐसी मौत मारूंगा कि मौत भी काप जाएगी अरे अरह मौत होता है कि काम जाएगी वह बहन का टकात तीस्वी दालत कभी भी टपक पड़ेगा हीरे लेके उसकी चिंता मत करो जैचंद वह उस वक्त तक चुछे से भी बत्तर है जब तक उसकी पत्नी हमारे कबजे में है तैक काम कर वह बुडिया को बलाकर अपनी आँखों के सामने धल लियो तुपान से जादा तेजी है उस सांड मैं लोगाई की मौत का डर यूस बैन के टके को कंट्रोल में रख सके तु यू समाझ कि वह बुडिया ज सकति बाट है जरा! 썸चा हुआं! मेर! जुद फचार मेर बाच्चार पाच्चाने की बाच्चाने। आरे बाच्च, बाच्च्च.. राचे! माहेश, माहेश, रेर बाच्चे, बेर बाच्चे! माहेश, बाचे.. पाजेश मेरे बच्चे यह सब क्या है बेटी तू ठीक होगी मा तुझे सब कुछ याद आ गया हाँ तेरे पिता ने मुझे सब कुछ याद दिला दिया इसका मतलब तीसरी अदालत तुम्हारे सगे पिता का बदला हुआ नाम है और उसका असली नाम है बलवन्त है न तुम दोनों वही राक्ष्य सुना जो उस दिन मेरे घर आय थे और मेरे घर में आग लगाई थी आ बिलकुल वही तुम्हारे देवर को मारा भी हमीने था और तुम्हारे पती को फसाया भी हमीने था कमीनों कुट्टों तुम्हारी वजा से हमारा खांदान बरबाद हो गया मैं तुम्हारा खूल पी जाओंगी बंदो इसको अगोर्दार जो मेरी माँ के आज ना रहे तुम्हारे बाप निकला मनने तो सोचा था सिरफ तीसरी अदालत की लगाई हमारे घर में पर इके दोन जाला कच्छुआ बनकर आए गया हुआ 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 करतो यह हाथ तुने तोड़ा था याद है? अब यह ही हाथ तुर से उगलवाएगा कि हीरे कहा है और यह टांग भी तुने ही तोड़ी थी ना अब इसी टांग से तेरे बदन की एक एक हटी तोड़ूंगा बोल कहा ही रगोड़ूंगा लगोड़ूंगा alive मैं पाता हूँ हीरे का आया है किस नहीं वह हीरे देश की हमाने थे इन कुटों के हाथ नहीं लगेगए मुझ पर हाथ उठा कर ये अपनी मौत को दावत दे रहे एक बाद सुलो हराम जादो जब तक तुम तीनों के जिसम के मैं टुकड़े टुकड़े नहीं कर लूँगा इस शरीर से दम नहीं निकलेगा अच्छा तु ऐसे नहीं बताएगा तुझसे कैसे उगलवाना है मैं अच्छी तरह जानता हूँ अब तुम उपसे पूछो हीरे का हैं पूछो पॉछ आए अप अब आख अहाँ लगा अख उख अशू हाँ इसे आवगा जसुर्च कर अजब को भर सहुर्च्छיות ऑनकel कर जज में जज हाचा पूड़ाच को भर सहुर्च घ़ाँ जजदको घजटे थो त. झाल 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 बखिए बखिए गड़ी आजय है बखिए। यहाल कि में और रिया जगाल को पीघर आप अपके जरून को एजर है जरेख़वाऊ जरूल रूप यहाल छना क्षा आणिध बहाल लियाऊिवाली कि söाय अख़। अपके जिर लोन लुझी ही जर लोन विरूआ़ हुआ! कि आ कि नहीं बलों मत मरो मत मरो हमें मत मरों कि मुम तुम्हेंभी सारी दालत देने के हमें मत मार भा भा माफ करते हो तीसरी अदालत के फैसले से आज तक कोई नहीं बच सका आज तुम दोनों को खत्म करके मेरी जिन्दगी का मकसद पुरा होगा मेरे छोटे भाई की आत्मा कुशान्त में लेगी नहीं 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 जान लेले हुरे दे हिरे दे हिरे दे हिरे दे अरमने हिरे दे इसरी अदालत अपने आपको पोलिस के अवाले कर दो हाईची साहब आपसे एक बिंती है इस धर्ती से नर्मीर और बल्मीर जैसे पापियों का खात्मा कर दीजिए नहीं तो फिर कोई बल्मान ता अपनी तीसरी अदालत बना कर खड़ा हो जाएगा मैं अपने आपको आपके हावाले करता हूँ मिससर चंडन इन्हें गिरफतार कर लो मैं सॉरी सर इन्हें गिरफतार करने का मुझे कोई हक नहीं क्यों क्यों कि तीसरी अदालत के कई कारनामों में मैंने भी साथ दिया है इसलिए मैं खुद भी अपने आपको कानून के हवाले करता हूँ सर इन्स्पेक्टर राम अतार, इस सर, इन दोनों को गिरफतार कर लो सर इजास्तो तो एक मिनित आपने परिवार से मिल्लू ओके सुमक्सी हैश हैश अप्पी मा का ख्याला रख चुद तुमसे बना मेरा जीवन सुंदर सपन सरो ना तुम जिसे खपा न हो ना कभी मुझे से जुदा न हो ना तुमसे बना मेरा जीवन